तो दोस्तों मैं यहाँ पे इसको ऐड करता हूँ, ये वाला बैलेंस लेता हूँ और इस चीज को ऐड करता हूँ ये वाला इंटरेस्ट। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो कि अप्रोक्सीमेटली दो लाख रुपए आपका यहाँ पे हो जाता है। दोस्तों आज के इस video में हम देखेंगे कि KVP यानी कि kisan vikas patra में आपका मंथली इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है और ईयरली कंपाउंडिंग कैसे होता है। दोस्तों Excel file calculator examples के जरिए हम इस video में ये देखेंगे कि आपका इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है kisan vikas patra saving scheme में। दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा KVP में आपका पैसा डबल हो जाता है एक पर्टिकुलर इंटरेस्ट रेट के हिसाब से। तो जो अभी का इंटरेस्ट रेट चल रहा है वो चल रहा है 6.9% और 124 महीने बाद आपका जो पैसा है वो डबल हो जाता है। यानी कि अगर आज की डेट में आप एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करते हो KVP account में तो 124 महीने बाद आपका जो पैसा है वो डबल हो जाता है और आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट होगा वो होगा दो लाख रुपए। दोस्तों KVP यानी कि kisan vikas patra account आप किसी भी पोस्ट ऑफिस में ओपन कर सकते हो। ये एक पोस्ट ऑफिस स्कीम है और एक गवर्नमेंट बैक्ड सेविंग स्कीम है। इसका मतलब जो भी आपको इंटरेस्ट मिलेगा वो गारंटीड होगा। दोस्तों और भी कई तरीके की चीजें हम देखेंगे KVP के बारे में इस video में। तो दोस्तों इस video को अंत तक देखिए ताकि आपको समझ में आए कि KVP में आपका इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होगा और किस तरीके से आपका पैसा जो है वो डबल हो जाता है। मैं अभिलाष गुप्ता स्वागत करता हूं आपका मेरे इस video में FinCalC TV पर। तो चले शुरू करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए FinCalC TV channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट पर्सनल फाइनेंस न्यूज़ सबसे पहले। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल FinCalC TV को। इस video के नीचे लाल कलर का बटन आपको दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि आगे आने वाली ऐसी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। दोस्तों मैंने Excel file calculator examples के जरिए और भी कई तरीके के वीडियोस बनाए हुए हैं। जैसे कि एक video में मैंने आपको ये समझाया कि आपके PPF यानी कि पब्लिक प्रोविडेंट फंड में इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है, फाइनेंशियल ईयर 2021 और 22 के लिए आपका इनकम टैक्स कैसे कैलकुलेट होगा, वो भी मैंने आपको एक अलग video में समझाया हुआ है। SSY यानी कि सुकन्या समृद्धि योजना अकाउंट में आपका इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है, इसके लिए भी मैंने अलग से video बनाया हुआ है। दोस्तों SIP यानी कि सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लानिंग में आपके रिटर्न्स कैसे कैलकुलेट होते हैं, इसके लिए भी मैंने अलग से video बनाया हुआ है Excel file calculator examples को यूज करके। तो दोस्तों इस video को लाइक कीजिए ताकि इस तरीके के वीडियोस आप देख सकें जब भी आप अपना यूट्यूब ऐप ओपन करते हो। तो दोस्तों KVP के Excel file calculator example की तरफ बढ़ने से पहले हम थोड़ी सी चीजें देख लेते हैं KVP के बारे में। दोस्तों आप KVP account open करने के लिए एलिजिबल हो अगर आप इंडिया में रहते हो। दूसरी कंडीशन यह है कि आपकी उम्र 18 साल के ऊपर होनी चाहिए। दोस्तों अगर आप अपने बेटे या फिर बेटी के लिए KVP account open करना चाहते हो और उनकी उम्र 18 साल के नीचे है तो आप ऑन बिहाफ ऑफ माइनर उनके लिए अकाउंट ओपन कर सकते हो। दोस्तों KVP में सिंगल अकाउंट या फिर जॉइंट अकाउंट ओपन करने का भी ऑप्शन मिलेगा आपको।
दोस्तों, जहां तक नॉमिनेशन का सवाल है तो अकाउंट ओपनिंग के समय आप किसी भी फैमिली मेंबर को नॉमिनेट कर सकते हो इस अकाउंट के लिए। दोस्तों, जहां तक ट्रांसफर फैसिलिटी का सवाल है तो एक पोस्ट ऑफिस से लेकर दूसरे पोस्ट ऑफिस में भी आप ट्रांसफर करा सकते हो अपना KVP account. दोस्तों, आप KVP account को प्री मैच्योर क्लोजर भी कर सकते हो। ढाई साल के बाद आपको प्री मैच्योर क्लोजर का ऑप्शन मिलता है इस KVP account में। दोस्तों, KVP account के अगेंस्ट आप किसी भी बैंक में लोन भी ले सकते हो। ये आपके KVP के अकाउंट पे डिपेंड करता है कि आपको लोन कितना तक मिल सकता है। दोस्तों, जहां तक KVP का इंटरेस्ट रेट का सवाल है तो अभी का जो क्वार्टर चल रहा है यानी कि जनवरी से लेकर मार्च 2021 का क्वार्टर है, इसमें 6.9% का एनुअल इंटरेस्ट रेट मिल रहा है दोस्तों। इसके हिसाब से आपके KVP account में 124 महीने बाद आपका पैसा जो है वो डबल हो जाता है। दोस्तों, जहां तक टैक्सेशन का सवाल है तो KVP में जो भी आप अपना अमाउंट डिपॉजिट करते हो उस अमाउंट को आप क्लेम नहीं कर सकते हो किसी भी सेक्शन के अंडर अपना इनकम टैक्स बचाने के लिए। दोस्तों, लेकिन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट KVP के मैच्योरिटी अमाउंट को लेकर यह है कि आपका जो मैच्योरिटी पीरियड खत्म होने के बाद जो आपको अमाउंट मिलेगा उसमें से आपका कोई भी टीडीएस कट नहीं होगा, यानी कि टैक्स डिडक्शन एट सोर्स नहीं होगा दोस्तों आपके मैच्योरिटी अमाउंट में से। लेकिन दोस्तों, और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट करने की यह है कि जो भी आपका मैच्योरिटी अमाउंट होगा उसको आपको ऐड करना होगा आपके टोटल इनकम में और उस पर आपको इनकम टैक्स भरना होगा, यानी कि जो भी आपको मैच्योरिटी अमाउंट मिलता है आपके KVP account में वो टैक्सेबल रहता है दोस्तों। दोस्तों, जहां तक अकाउंट ओपनिंग का सवाल है तो आपके पास अगर एक आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ है तो आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। दोस्तों, आपके आईडी प्रूफ में आपका Aadhaar card, PAN card, voter ID card, driving licence, passport या फिर राशन कार्ड, इनमें से कोई भी अगर आप डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करते हो तो आप अपना अकाउंट जो है वो ओपन कर सकते हो। एड्रेस प्रूफ में अगर हम देखें तो आपका Aadhaar card, driving licence, passport, bank passbook, electricity bill, telephone bill या फिर गैस बिल, इसमें से कोई भी अगर आपका एड्रेस प्रूफ का डॉक्यूमेंट है वो आप प्रोवाइड कर सकते हो। दोस्तों, इसके अलावा आपको दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी लेकर जाना होगा और दोस्तों ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए। दोस्तों, पोस्ट ऑफिस में जाने के बाद आपको KVP का जो अकाउंट ओपनिंग का फॉर्म है उसे भरना होगा और ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो कि सेल्फ अटेस्टेड हैं ये आपको अपनी तरफ से देने होंगे आपका KVP account open करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम बढ़ते हैं अपने एक्सेल फाइल कैलकुलेटर की तरफ, जहां हम देखेंगे कि आपका पैसा डबल कैसे होता है आपकी KVP account में, मंथली इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है और ईयरली कंपाउंडिंग कैसे होता है। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे एक्सेल फाइल में मैंने थोड़े से लेबल्स डिफाइन किए हुए हैं। यहाँ पे अमाउंट का लेबल है, यानी कि जो भी आप डिपॉजिट करोगे आपके KVP account में वो अमाउंट हम यहाँ पे डालेंगे। दोस्तों, यहाँ पे इंटरेस्ट रेट का लेबल है जो कि मैंने सेट किया है 6.9% का, जो कि एनुअल इंटरेस्ट रेट है, यानी कि साल का इंटरेस्ट रेट है। दोस्तों, ये मंथ्स का लेबल है, यहाँ पे हम काउंट करके देखेंगे कि एक 24 महीने में आपका हर एक महीने इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है और आपका ईयरली कंपाउंडिंग कैसे होता है और 124 महीने में आपका पैसा जो है वो डबल कैसे होता है। दोस्तों यहाँ पे टोटल मंथ्स का लेवल मैंने दिया हुआ है, यानी कि 124 महीने में आपका पैसा डबल हो जाएगा अगर हम 6.9% को फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट लेते हैं, जो कि साल का इंटरेस्ट रेट है। दोस्तों यहाँ पे आपका जो मंथली इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा वो आएगा यहाँ पे हर महीने जो भी इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। दोस्तों यहाँ पे टोटल इंटरेस्ट का मैंने कॉलम दिया हुआ है, यानी कि जो पिछले महीने में आपका इंटरेस्ट था और फिर इस महीने में इंटरेस्ट है वो दोनों ऐड करके हम टोटल इंटरेस्ट को कैलकुलेट करेंगे। तो दोस्तों ये जो है मंथली इंटरेस्ट का सम होगा, यानी कि टोटल कितना इंटरेस्ट मिल रहा है आपको वो यहाँ पे डिस्प्ले होगा और दोस्तों यहाँ पे अपडेटेड बैलेंस दिखाई देगा। तो दोस्तों एज अ एग्जाम्पल हम क्या लेते हैं कि एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट ले लेते हैं। तो दोस्तों एक लाख रुपए के इन्वेस्टमेंट पे आपको यहाँ पे एज अ बैलेंस एक लाख रुपए डालना होगा। तो दोस्तों ये जो बारह महीने के लिए है, मैं क्या करता हूँ कि ये सेम वैल्यू जो है वो कॉपी कर देता हूँ यहाँ पे। तो दोस्तों ये बारह महीने के लिए ये मैंने वैल्यू जो है ये कॉपी कर लिया है, जो कि एक लाख रुपए का है। दोस्तों यहाँ पे आपको टोटल बैलेंस दिखाई देगा साल के अंत में। दोस्तों यहाँ पे आपको टोटल बैलेंस दिखाई देगा बारह महीने के बाद। अब दोस्तों आपका जो इंटरेस्ट कैलकुलेशन का फॉर्मूला है वो कुछ इस प्रकार से है। जैसे कि मैं आपको पिछले वीडियोस में भी बताते आ रहा हूं कि आपका जो इंटरेस्ट है वो इस प्रकार से कैलकुलेट होता है कि आप अपना मंथली इंटरेस्ट रेट लोगे, उस चीज को आप मल्टीप्लाई करोगे आपके अमाउंट से और फिर उस चीज को हम डिवाइड करेंगे हंड्रेड से। तो दोस्तों ये सेम फॉर्मूला मैं इस पर्टिकुलर सेल में डालने वाला हूँ। हमारा जो इंटरेस्ट रेट है दोस्तों वो 6.9% का एनुअल इंटरेस्ट रेट है, तो हमें उसको डिवाइड करना होगा 12 से, क्योंकि साल में 12 महीने होते हैं, उसके हिसाब से हमें मंथली इंटरेस्ट रेट मिल जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा कि ये जो 6.9% का एनुअल इंटरेस्ट रेट है इसको हम डिवाइड करेंगे 12 से, और दोस्तों हमारे फॉर्मूला के हिसाब से हम इस चीज को मल्टीप्लाई करेंगे अपने अमाउंट से, यानी कि जो बैलेंस है, अपडेटेड बैलेंस है इससे, और दोस्तों इस चीज को हम डिवाइड करेंगे 100 से। तो दोस्तों जैसे ही मैं एंटर पे क्लिक करता हूं, जैसे कि आप देख सकते हो 575 रुपीस का आपको मंथली इंटरेस्ट मिलेगा इस महीने में। दोस्तों 12 महीने के लिए आपका ये जो इंटरेस्ट है ये सेम रहेगा, क्योंकि इंटरेस्ट रेट जो है वो हमने सेम कंसिडर किया हुआ है, जो कि है 6.9%, और आपका जो बैलेंस है वो भी चेंज नहीं हो रहा है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे टोटल इंटरेस्ट का जैसे मैंने आपको बताया कि हम इसका सम लेंगे, तो मैं क्या करूंगा कि पहले महीने के लिए तो आपका जो टोटल इंटरेस्ट होगा वो आपका मंथली इंटरेस्ट होगा। दोस्तों दूसरे महीने के लिए क्या होगा कि आपको जो पहले मंथ में इंटरेस्ट मिला था हम उस चीज को लेंगे, और दोस्तों जो दूसरे मंथ में आपको इंटरेस्ट मिला है हम उसको ऐड करेंगे। तो दोस्तों इस फॉर्मूला के हिसाब से अगर मैं इस चीज को एक्सटेंड करूं 12 महीने तक के लिए, तो जैसे कि आप देख सकते हो कि 6900 ये आपको टोटल इंटरेस्ट मिला है 12 महीने में दोस्तों। तो दोस्तों इसी चीज को मैंने कैलकुलेट किया है इसके जरिए कि हमें ये जो लास्ट नंबर है 12वें महीने में जो टोटल इंटरेस्ट मिलता है वो इन मंथली इंटरेस्ट का सम है, यानी कि इस मंथली इंटरेस्ट को हमने ऐड किया, 12 महीने के मंथली इंटरेस्ट को ऐड किया तो हमें ये वाला नंबर मिलता है दोस्तों।
अब दोस्तों क्या होगा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको KVP के बारे में बता दूं कि साल के अंत में आपका कंपाउंडिंग होता है, यानी कि क्या है कि आपके बैलेंस में जो भी आपको इंटरेस्ट मिला है पहले बारह महीने में वो इंटरेस्ट ऐड हो जाएगा और फिर उस टोटल बैलेंस पे आपको और इंटरेस्ट मिलना शुरू हो जाएगा। दोस्तों इसके हिसाब से क्या है कि आपका जो टोटल होता है वो होता है आपका यहाँ पे बैलेंस जो है बारहवें महीने में, उस चीज को हम कंसिडर करेंगे और फिर ऐड करेंगे ये वाला इंटरेस्ट जो कि आपको पूरे साल में मिला है। तो दोस्तों जो आपको नंबर मिलेगा ये आपका न्यू बैलेंस हो जाएगा, ये आपका न्यू अमाउंट हो जाएगा। तो दोस्तों हमने यहाँ पे ये देखा है कि पहले बारह महीने में आपका जो टोटल इंटरेस्ट के साथ आपका जो बैलेंस रहता है वो हो जाता है one lakh six thousand nine hundred rupees. अब दोस्तों यहाँ पे मैं मंथ्स को अपडेट कर देता हूँ कि पहले बारह महीने के लिए हमने चेक कर लिया है। अब दोस्तों मैं क्या करूंगा कि इस बैलेंस को यहाँ पे एज अ अमाउंट कॉपी करूंगा ताकि दूसरे साल के लिए अपने आप ये सारे नंबर्स कैलकुलेट हो जाएं। तो जैसे ही मैं इसको कॉपी करता हूं और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूं तो जैसे कि आप देख सकते हो कि ये सारे बैलेंस अपडेट हो गए हैं, ये आपका इंटरेस्ट भी अपडेट हो गया है दोस्तों हर महीने के हिसाब से, और उसी हिसाब से आपका टोटल इंटरेस्ट कैलकुलेट हुआ है। और ये वाला जो इंटरेस्ट है वो आपके वापस से इस बैलेंस में ऐड हो जाएगा दूसरे साल में, और ये वाला जो नंबर है वो आपको मिल जाएगा। अब दोस्तों ये वाला जो मंथ है ये भी मैं अपडेट कर देता हूँ कि चौबीस महीने हो गए हैं। अब दोस्तों ये सेम प्रोसेस हमको रिपीट करना है जब तक हमारा जो टोटल मंथ्स है एक सौ चौबीस ना हो जाए इस पर्टिकुलर सेल में। तो दोस्तों ये तीसरे साल के लिए मैं ये अमाउंट कॉपी कर देता हूँ, यहाँ पे मैं अपडेट कर देता हूँ, छत्तीस महीने हो गए हैं, ये अड़तालीस मंथ्स हो गए, सिक्सटी मंथ्स हो गए, ये सेवेंटी टू मंथ्स हो गए, ये एटी फोर मंथ्स हो गए, ये नाइन्टी सिक्स मंथ्स हो गए, ये वन हंड्रेड एंड एट मंथ्स हो गए और ये दोस्तों एक सौ बीस महीने हो गए। अब दोस्तों एक सौ बीस महीने हो गए, यानी कि सिर्फ चार महीने बचे हुए हैं, जिसके हिसाब से आपका जो टोटल बैलेंस है वो डबल हो जाना चाहिए, यानी कि एक लाख रुपए का दो लाख रुपए हो जाना चाहिए। अब दोस्तों मैं यहाँ पे क्या करूंगा, एक लास्ट यहाँ पे जो बैलेंस है वो लास्ट टाइम यहाँ पे ऐसा अमाउंट लूंगा और हमें पहले चार महीने कंसिडर करने होंगे। तो जैसे ही आपका पांचवा महीना होता है उस महीने में हमें ये जो टोटल इंटरेस्ट मिला है उसको ऐड कर देना होगा और आपका अप्रोक्सीमेटली दो लाख रुपए का मैच्योरिटी अमाउंट हो जाना चाहिए दोस्तों यहाँ पे। तो दोस्तों मैं यहाँ पे इसको ऐड करता हूँ, ये वाला बैलेंस लेता हूँ और इस चीज को ऐड करता हूँ ये वाला इंटरेस्ट। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो कि अप्रोक्सीमेटली दो लाख रुपए आपका यहाँ पे हो जाता है पांचवें महीने में, यानी कि चार महीने कंप्लीट होने के बाद पांचवें महीने में आपका दो लाख रुपए का जो मैच्योरिटी अमाउंट है ये आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे एक सौ चौबीस महीने कंप्लीट हो जाएंगे। तो दोस्तों इस हिसाब से आपका जो इंटरेस्ट रेट है सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट का फिक्स इंटरेस्ट रेट पकड़ा गया है और एक सौ चौबीस महीने में आपका जो पैसा है वो डबल हो जाएगा इस तरीके से, जिस तरीके से हमने इस कैलकुलेशन को देखा है। दोस्तों आपका अमाउंट कुछ भी हो सकता है, उस अमाउंट को लेकर आपका जो पैसा है एक महीने में डबल हो जाएगा। अगर आपने 10 लाख रुपए डाले हैं यहाँ पे तो आपका 20 लाख रुपए का मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा। तो दोस्तों इस हिसाब से आप अपना मंथली इंटरेस्ट कैलकुलेट कर सकते हो KVP यानी कि Kisan Vikas Patra अकाउंट में। दोस्तों ये वाला एक्सेल फाइल डाउनलोड करने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में डाल दूंगा, जहां से आप डाउनलोड करके चेक कर सकते हो कि आपका इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है अगर आप KVP अकाउंट को आपने पहले से ही ओपन किया है या फिर ओपन करना चाहते हो। और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको कहा, आप मेरे बाकी के वीडियोस भी देख सकते हो जिसमें मैंने आपको ये समझाया कि पीपीएफ यानी कि पब्लिक प्रोविडेंट फंड में आपका मंथली इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है और ईयरली कंपाउंडिंग कैसे होता है। दोस्तों दूसरे और एक वीडियो में मैंने आपको ये भी समझाया है कि आपका इनकम टैक्स कैसे कैलकुलेट होता है फाइनेंशियल ईयर 2021 और 22 के लिए। दोस्तों SSY यानी कि सुकन्या समृद्धि योजना अकाउंट में आपका इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है ये भी मैंने आपको एक अलग से वीडियो में बताया हुआ है। दोस्तों अगर आप एसआईपी के जरिए निवेश करते हो तो एसआईपी में आपके रिटर्न्स कैसे कैलकुलेट होते हैं वो भी मैंने आपको एक अलग वीडियो में समझाया हुआ है कि आपके एसआईपी रिटर्न्स कैसे कैलकुलेट होते हैं। दोस्तों अगर आपने होम लोन लिया हुआ है तो आपके होम लोन पे आपका ईएमआई कैसे कैलकुलेट होता है, उस ईएमआई में से आपका इंटरेस्ट कितना होता है और प्रिंसिपल कितना होता है। दोस्तों आप अपना इंटरेस्ट अमाउंट कैसे कम कर सकते हो ये भी मैंने आपको उस वीडियो में समझाया हुआ है। तो दोस्तों ये सारे वीडियोस आप देख सकते हो एक प्लेलिस्ट में, जिसका लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा, बहुत ही आसान है आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट करना KVP अकाउंट में। दोस्तों 124 महीने बाद आपकी KVP अकाउंट में आपका पैसा डबल हो जाता है अगर इंटरेस्ट रेट 6.9% का है तो। दोस्तों आप मेरा free Android app FinCalc download कर सकते हो प्ले स्टोर से, जो कि आपको मदद करेगा आपका इनकम टैक्स कैलकुलेट करने के लिए। दोस्तों ये free Android app already available है प्ले स्टोर पे और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है। और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में कहा, आप मेरे बाकी के वीडियोस भी देख सकते हो जिसमें मैंने आपको एक्सेल फाइल कैलकुलेटर एग्जाम्पल्स के जरिए कई तरीके के इंडियन सेविंग स्कीम्स में आपका इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है वो समझाया है। दोस्तों ये सारे वीडियोस आपको एक प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे जिसका लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल FinCalC TV को। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को दबाना मत भूलेगा ताकि आगे आने वाली ऐसी वीडियोस आप देख सकें। फिर मिलेंगे किसी और पर्सनल फाइनेंस रिलेटेड टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद।